एक्वेरियम में शैवाल या एलगी एक आम समस्या हो सकती है लेकिन चंता ना करें, इनसे निपटने के लिए हम कुछ स्टेप साजा कर रही हैं, जिसे आप आसानी से कर पाएंगे स्टेप एक आप अपने एक्वेरियम से एलगी को खुद से हटाने के लिए एक साफ तूथब्रश या एक विशेश एलगी ब्रश का उप्योग कर सकते हैं शेश एलगी को बढ़ने और फैलने से रोकने के लिए जितना संभव हो उतना हटाना आवशक है स्टेप दो अप्शिष्ट या सबस्ट्रेट को साइफन करें और पानी को बढ़लें एलगी पानी में पोशक तत्वों की अधिक्ता के कारण हो सकता है सबस्ट्रेट को साइफन करना और पानी को बढ़लना पोशक तत्वों की मात्रा को कम करने में मदद कर सकता है से तनावश्षक है, प्रेट से पने अफ्यां करें, आप अपने एक्वेरियम की रोश्नी के समय को कम करें या दिमर्फ स्विच का उप्योग करने का प्रयास कर सकते हैं. स्टेप चान एलगी को खाने वाली मचलियों या जानवरों को शामिल करें ओक्टोसिनिकलस कैटफिश, अमानो जींगा और सियामी एलगी खाने वाले कुछ मचली और क्रस्टेशियन हैं जो शैवाल का सेवन करने के लिए जाने जाते हैं इन्हें अपने एक्वेरियम में शामिल करने से एलगी के विकास को नियंतरित करने में मदद मिल सकती है स्टेप पांच कई सुरक्षित और हलके एलगी साइड़ वाले रासाइनिक उपचार उपलब्भ हैं जो एल्गी के विकास को नियंतरित करने में सहायता कर सकते हैं। ऐसा ही एक उपचार है ओजपोलिश डी एल्गी जो आपके एक्वेरियम में एल्गी से छुटकारा पाने का एक सिध्ध और प्रभावी उपाय है। जबकि एल्गी साइट्स में मौजूदा एल्गी को खत्म करने की क्षमता है, वे नए एल्गी के विकास को रोकने में प्रभावी नहीं हो सकते हैं। इसलिए उनकी प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए एल्गी साइट्स के साथ-साथ अन्य चार स्टेप्स को भी करना महत्वपूर्ण है। ओस्पॉलिश डी एल्गी एक सुरक्षित और प्रभावी समाधान है, जब निर्देश अनुसार उप्योग किया जाता है और ओवर्डोस नहीं किया जाता है। हालां कि इसका उप्योग पानी के संचलन के बिना वाली फिशबोल में नहीं किया जाना चाहिए, या यदि टैंक में लोच, ओटोसिंकलस, कोरिडोरस कैटफिश और अन्य सभी कैटफिश, नाइफ फिश, इल और रोप फिश या कोई अन्य बिना स्केल वाली मचलिया है, तो भी इस्तिमाल न करें। यदि आप अपने एक्वेरियम में जींगों, जैसे अक्षेरुकिय या इन्वेर्टिब्रेट जीवों को रखते हैं, तो हम यह सला देते हैं, कि एलगी साइड्स का उप्योग करने से परहस करें, या आधे से कम मात्रा में उप्योग करें। इसके अलावा, यह अनुशंसा की जाती है, कि एलगी साइड्स को फिल्टर आउटलिट के पास डालें, और इसे शुद्ध पानी के साथ इसकी मात्रा का दस गुना पतला करने के बाद इस्तिमाल करें। यह भी ध्यान रखना महत्वपूर्ण है, कि यदि आप एक नया एक्वेरियम स्थापित कर रही हैं, तो किसी भी एलगी साइड्स का उप्योग करने से पहले कम से कम तीन महीने इंतजार करना सबसे अच्छा है। यह एकोसिस्टम को खुद को स्थापित करने और एलगी साइड्स के पानी में अचानक जाने से किसी भी संभावित व्यवधान के खिलाफ अधिक स्थिर होने का समय देगा। इसके अलावा यह सुनिश्चित करना आवश्चक है कि पानी परियाप्त रूप से फिल्टर किया गया है और किसी भी एलगी के अचानक मरने की भरपाई के लिए ऑक्सिजन युक्त है। यहां आपके जलिय जीवन के लिए एक स्वस्थ और संतुलित जलिय वातावर्ण बनाये रखने में मदद करेगा। एलगी आमतोर पर क्षारिय या एलकलाइन वातावर्ण में 8.2 और 8.7 के बीच पीच वाले पानी में अच्छे से पनपता है। और स्पॉलिश H2O जैसे विशिष्ट इन्पुट से पानी की क्षारियता को कम किया जा सकता है। यहां हमारे पिछले वीडियो में से एक में कवर किया गया था। एक्वार्टिक हैबिटेट पर हमारे वीडियो को देखने के लिए हम आपकी सराहना करते हैं और हम आशा करते हैं कि आपको यहां अच्छा लगा होगा। यदि आपको मचली पालन पर हमारे ट्यूटोरियल वीडियोस जानकारी पूर्ण और आकर्शक लगते हैं तो हम आपसे अनुरोध करते हैं कि आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके हमारा समर्थन करें। आपके लाइक और शेयर न केवल हमें अधिक सामगरी बनाने के लिए प्रेरित करते हैं, बलकि में हमें व्यापक दर्शकों तक पहुँचने में भी मदद करते हैं। संकोच ना करें, अभी बटनों को क्लिक करें। इसके अतिरिक बेजिजक हमारी वेबसाइट www.https//icnaqrum.com देखें। आपके समर्थन के लिए एक बार फिर से धन्यवाद और हम आपको अपने अगले वीडियो में देखने के लिए पुछ सुख हैं। एल्गी से छुटकारा पाना इसके विकास को रोकने से जयादा आसान है। इसीलिए औसपॉलिश डी आल्गी जैसे मानक समाधानों का उप्योग, खारे पानी सहित सभी प्रकार के एक्वेरियम के पानी में एल्गी के उपचार में प्रभावी हो सकता है। यहां सुनिश्चित करने के लिए कि हमें सर्वोत्तम संभव परिणाब मिले, यहां महत्वपूर्ण है कि हम इस विडियो में शामिल निर्देशों का ध्यान पूर्व पालन कर रही हैं। यहां निश्चित रूप से आपके लाब के लिए हो क्योंकि अन्तह आपके पास एक ऐसा फिश टैंक होगा जो साफ और सुन्दर दिखता हो और जिसे देख आप प्रसन्न होंगे। रज़े इसे पास झाल झाल